ये है JaanoJunction. नमस्कार, आज है 30 मार्च 2022। मैं हूं पूजा वर्मा और आप सुन रहे हैं JaanoJunction पे Hindi news podcast news rail. पहले मुख्य समाचार। bihar में शराबबंदी कानून में संशोधन दोनों सदनों से पारित हुआ। शराब पीते पकड़े जाने पर जेल भेजने की बजाय अब जुर्माना लेकर छोड़ा जा सकता है। कश्मीरी पंडितों पर केजरीवाल के असंवेदनशील टिप्पणी के विरोध में दिल्ली में केजरीवाल के घर के सामने प्रदर्शन और तोड़फोड़। सोपोर में कल बुर्का पहनी हुई एक महिला ने सीआरपीएफ के बंकर पर पेट्रोल बम फेंका। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, कैबिनेट ने 3% महंगाई भत्ता बढ़ाया। दिल्ली में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाली कार से संसद पहुंचे। अब समाचार विस्तार से। bihar में शराबबंदी कानून में संशोधन का बहुप्रतीक्षित विधेयक आज बुधवार को विधानमंडल के दोनों सदनों से पारित हो गया है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद ये कानून का रूप लेगा और उसी तारीख से प्रभावी हो जाएगा। पुराने कानून में सबसे बड़ा बदलाव ये किया गया है कि शराब पीते पकड़े जाने पर जेल भेजने के बदले मजिस्ट्रेट कोर्ट द्वारा जुर्माना देकर छोड़ा जा सकता है। संशोधन में साफ कहा गया है कि ये जरूरी नहीं है कि शराब या मादक द्रव्यों के सेवन के हर एक मामले में अभियुक्त को तुरंत जमानत मिल ही जाएगी। जुर्माने की रकम अदा कर छूट जाना किसी अभियुक्त का अधिकार नहीं होगा। अंतिम निर्णय कार्यपालक मजिस्ट्रेट करेंगे। कार्यपालक मजिस्ट्रेट को यह अधिकार होगा कि वो लिखित में कारणों का उल्लेख करते हुए अभियुक्त को राशि का भुगतान करने पर भी छोड़ने से इनकार कर दे। बार बार अपराध करने पर सजा का प्रावधान भी है। उत्पाद एवं मद्य निषेध मंत्री सुनील कुमार ने सदन में bihar मद्य निषेध और उत्पाद संशोधन विधेयक 2022 पेश करते हुए कहा कि इससे अदालतों में मुकदमों की भीड़ कम होगी और शराब के बड़े कारोबारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने में मदद मिलेगी। आज सुबह 11:30 बजे भारतीय जनता युवा मोर्चा के लगभग 150-200 प्रदर्शनकारियों द्वारा दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल के घर आईपी कॉलेज के पास लिंक रोड पर प्रदर्शन किया गया। केजरीवाल ने कश्मीरी पंडितों पर टिप्पणी की थी। इस पर माफी की मांग करते हुए धरना प्रदर्शन किया जा रहा था। दोपहर करीब 1 बजे कुछ प्रदर्शनकारी दो बैरिकेड्स तोड़कर सीएम आवास के बाहर पहुंच गए, जहां उन्होंने नारेबाजी और हंगामा किया। प्रदर्शनकारी अपने साथ भगवा पेंट का एक छोटा डिब्बा लेकर गए थे, जिसे उन्होंने मेन गेट पर पोत दिया। इस हंगामे के बीच एक बूम बैरियर के साथ साथ एक सीसीटीवी कैमरा भी टूट गया। पुलिस टीम ने उन्हें तुरंत मौके से हटाया और करीब 70 लोगों को हिरासत में लिया। आरोपियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू की जा रही है।
जम्मू कश्मीर के सोपोर में कल बुर्का पहनी हुई एक महिला ने सीआरपीएफ के बंकर पर पेट्रोल बम फेंका। इस घटना को सीसीटीवी ने भी कैद किया है, जिसमें साफ देखा जा सकता है कि बुर्के और हिजाब पहनकर आई एक महिला ने बैग से पेट्रोल बम निकालकर सीआरपीएफ की चौकी पर फेंका। वीडियो में बंकर में लगी आग को बाद में सीआरपीएफ कर्मी बुझाते दिख रहे हैं। आईजीपी कश्मीर विजय कुमार ने जानकारी दी है कि बुर्का वाली महिला को हमने पहचान लिया है, उस महिला को जल्द ही गिरफ्तार किया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारियों को आज सरकार की ओर से बड़ी खुशखबरी मिली है। आज कैबिनेट की मीटिंग में 3% महंगाई भत्ते को बढ़ाने पर मंजूरी मिल गई है। वहीं जनवरी और फरवरी 2022 का एरियर भी मिलेगा। नया महंगाई भत्ता 1 जनवरी 2022 से लागू होगा। केंद्रीय कर्मचारियों को फिलहाल 31% डीए मिलता है, इसे 3% बढ़ाकर 34% किया गया है। इस फैसले से 50 लाख से अधिक सरकारी कर्मचारियों और 65 लाख पेंशन भोगियों को फायदा होगा। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी आज बुधवार को अपनी हाइड्रोजन से चलने वाली कार टोयोटा मिराई में संसद पहुंचे। श्री गडकरी ने बताया कि भारत सरकार ने 3000 करोड़ रुपए का मिशन शुरू किया है। ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन अब भारत में भी होगा। इसके फिलिंग स्टेशन होंगे और देश का आयात भी बचेगा। इसके कारण नए रोजगार का भी निर्माण होगा। हम हाइड्रोजन का निर्यात करने वाला देश बनेंगे। नितिन गडकरी ने ये भी कहा कि पेट्रोल, डीजल और गैस की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। इनके आयात पर बहुत खर्च करना पड़ता है और साथ ही पेट्रोल डीजल से प्रदूषण भी बहुत होता है। अब सुनिए कुछ संक्षिप्त समाचार। जम्मू कश्मीर सरकार ने आतंकवादियों से संपर्क रखने वाले 5 सरकारी कर्मचारियों को बर्खास्त किया है। भाजपा केंद्रीय फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को बीरभूम हिंसा पर रिपोर्ट सौंपी। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना वायरस को लेकर लखनऊ में टीम 9 के अधिकारियों के साथ बैठक की। आज के लिए इतना ही। सुनते रहिए जानो जंक्शन पे news रेल।